हाल ही में हुए विधान सभाचुनावों में शांदार प्रदर्शन के बाद बीजेपी ने भारत में अपना पर्चम लहराया है पांच राज्यों में हुए विधान सभाच चुनावों में जहां एक तरफ भाजपा ने मंध्यप्रदेश में अपनी सत्ता बरकरार रखी तो वहीं दूसरी तरफ राजस्थान और 36 गड़ की सत्ता कॉंग्रेस के हाथों से छीन ली इस बीच बीजेपी की प्रचंट जीत पाकिस्तानी मीडिया में चर्चा का विशेव बनी हुई है और लगातार सुर्खियां बटो रही है पाकिस्तान के दन्यूज इंटरनेशनल ने बताया की चुनाव परिणाम भारत पर मोदी की मजबूत पकड़ दिखाते हैं पाँच में से तीन राज्यों में जीत से आगामी चुनावों में बीजेपी और मोदी को और बढ़ावा मिलेगा दडॉन ने अपने लेक में कहा चुनाव नतीजों को नहरू गांधी बंश के लिए एक और जटके के रूप में देखा जा रहा है बीजेपी की प्रचंड जीत के बाद जियो न्यूज ने रिपोर्ट दी एक शतक तक सत्ता में रहने के बाद भी मोदी लोगप्रियेब बने हुए हैं भाजपा के लिए यह जोरदार जीत दो हजार चुबिस के आम चुनावों से पहले आई है जिसमें पार्टी तीसरी बार जीत की उम्मीद कर रही है शीर्ष भाजपा नेताओं ने जीत कश्रेय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को दिया और कहा कि राज़े चुनावों में मोदी मैजिक ने काम किया पीम मोदी ने दिल्ली मुख्याले से बीजेपी कारेकरताओं को अपने संबोधन के दौरान कहा की आज की हैट्रिक 2024 में हैट्रिक की गारंटी है 24 हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है